हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study ITI में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग ITI प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए जीके और जीएस के महत्वपूर्ण क्वेश्चन का तैयारी करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का सात नंबर वीडियो है। इस तरह का दोस्तों छः वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। तो अगर अभी तक आप उस सभी छः वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के पहले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जो कि दोस्तों आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का जो दोस्तों फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछ रही है कि भारतीय संविधान के अनुसार संविधान अपनी शक्तियां डॉट डॉट से लेती हैं। भारतीय संविधान में दोस्तों जो सारा शक्तियां हैं वो किसमें निहित हैं? तो एक सौ इक्यावन का दोस्तों यहाँ पर जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा, यानी दोस्तों प्रजा में, प्रजा यानी कि जनता, क्योंकि हमारा जो संविधान है वो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि भारत में लोकतंत्र है और लोकतंत्र में दोस्तों प्रजा ही दोस्तों सर्वोपरि होती है, जैसा कि आप सभी जान भी रहे होंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगर अभी तक आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से दोस्तों आप लोग जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद, क्योंकि दोस्तों वो मोबाइल ऐप आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। वहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि आपके बेहतर तैयारी के लिए 10 साल के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, 10 प्रैक्टिस सेट और सभी सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज जो है वहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन का PDF आपको दोस्तों बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाकर के दोस्तों वहाँ से आप लोग जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। एक सौ बावन नंबर जो क्वेश्चन है पूछ रही है कि निर्देशांक ज्यामिति की खोज किसने की? तो यहाँ पर दोस्तों आपका सी ऑप्शन से होगा। यहाँ देख सकते हैं कि डेसकार्टेस के द्वारा, किसके द्वारा? डेसकार्टेस के द्वारा यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो यहाँ पर आपका एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि हिमिंग बर्ड की धरती किस स्थान को कहते हैं? तो आपको दोस्तों बता दें कि जो हिमिंग बर्ड है ये दोस्तों दुनिया का सबसे छोटा चिड़िया होती है, सबसे छोटा चिड़िया होने का इसको दर्जा प्राप्त है हिमिंग बर्ड को। और आपको बता दें कि यहाँ जो एक सौ तिरपन का जो सही आंसर होगा वो दोस्तों आपका डी होगा, यानी कि देख सकते हैं कि त्रिनिदाद को। त्रिनिदाद में दोस्तों हिमिंग बर्ड सबसे अधिक पाई जाती है। और आपको बता दें कि ये सबसे छोटी चिड़िया है और सबसे बड़ी चिड़िया का दोस्तों अगर बात किया जाए तो शुतुरमुर्ग, आप याद रखेंगे कि सबसे बड़ी चिड़िया कौन है? शुतुरमुर्ग है। जो दोस्तों आपको बता दें कि आपको ये याद रखना है कि शुतुरमुर्ग कंकर पत्थर भी दोस्तों खा करके पचा देती है, बहुत ही इस टाइप का कुछ चिड़िया होती है। नेक्स्ट यहाँ पर एक सौ चौवन नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो यहाँ पर आपका चौवन का जो है सी ऑप्शन जो है सही होगा, क्योंकि जलवायु से संबंधित था जो क्योटो प्रोटोकॉल था वो। नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका 155 नंबर क्वेश्चन है पूछ रही है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि है ना, बोरलॉग पुरस्कार किन्हें दिया जाता है? बोरलॉग पुरस्कार किस व्यक्ति को दिया जाता है? तो 155 का जो आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, यानी कि कृषि वैज्ञानिक को। ये जो पुरस्कार है वो कृषि वैज्ञानिक को ही दिया जाता है। नेक्स्ट यहाँ जो आपका एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि आइसोप्रीन इसका एक एकलक है। आइसोप्रीन जो है वो किसका एक जो है एकलक है, ये आपको बताना है। तो एक सौ छप्पन का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा दोस्तों वो ए होगा, यानी कि प्राकृतिक रबर का। किसका? प्राकृतिक रबर का है। वीडियो को ध्यान से देखिए और सभी क्वेश्चन को सीखने की कोशिश कीजिए और अंत तक तो जरूर देखिएगा ताकि सभी क्वेश्चन यहाँ से आप सीख सके। काफ़ी मेहनत करके आप लोगों के लिए जो है इस तरह का क्वालिटी क्लास तैयार किया जा रहा है। एक सौ सत्तावन नंबर क्वेश्चन है, है ना, मालगुडी जेड, मालगुडी जेड के लेखक कौन थे? तो एक सौ सत्तावन का जो आपका सही आंसर होगा दोस्तों डी होगा, यानी कि आर के नारायण, और ये इंडिया के ही हैं, आप सभी नाम से स्पष्ट हैं, आर के नारायण। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो एक सौ अंठावन नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है कि है ना थर्माइट प्रक्रम में है ना उपचयन अपचया अपचायक हैं। थर्माइट जो आपका प्रक्रम होता है, जो प्रोसेस होता है, उसमें अपचायक कौन है ये आपको बताना है। तो एक सौ अंठावन का दोस्तों सी ऑप्शन से होगा ए एल, यानी कि एल्यूमिनियम। कौन सा दोस्तों? एल्यूमिनियम यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट एक सौ उनसठ नंबर जो क्वेश्चन है पूछ रहे कि किस अभिनेता का वास्तविक नाम के के गांगुली था? तो कौन से ऐसे हीरो थे, एक्टर थे जिनका नाम के के गांगुली था, ये आपको बताना है। तो एक सौ उनसठ का जो बी ऑप्शन है सही होगा, यानी कि अशोक कुमार को। किसका दोस्तों? अशोक कुमार का। नेक्स्ट यहाँ पर आपका 160 नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि सर्वप्रथम ज्ञात सभ्यता कहाँ आरंभ हुई थी? ज्ञात सभ्यता आप जैसा जानते होंगे, अगर आप नहीं जानते होंगे तो बता दें आपको कि सबसे पहले यहाँ पर जो इंडिया में पता लगा है कि सबसे पहले जो सभ्यता थी वो हड़प्पा सभ्यता थी, और यहाँ से 4000 साल पुराना सभ्यता जो है हड़प्पा सभ्यता खोजी गई है भारत के अंदर। पहले की सभ्यता, तो सबसे पहले जो ज्ञात सभ्यता है दुनिया में सबसे पहला कौन है? भारत का सबसे पहला तो है हड़प्पा सभ्यता। तो 160 का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, यानी कि सुमेरिया। सुमेरिया दोस्तों सबसे पहला सभ्यता है, दुनिया का सबसे पहला सभ्यता माना जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर 161 नंबर क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन कब आरंभ हुआ था? सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पर बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा, यानी कि 1942 में दोस्तों गांधी जी के द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन चालू किया गया था। और इसके दौरान दोस्तों दो तीन नारा दिए गए थे, सबसे महत्वपूर्ण है हे अंग्रेजों भारत छोड़ो, और इसी के बीच दोस्तों दिया गया था जो है आपका एक और भी नारा दिया गया था, और दूसरा जो दोस्तों महत्वपूर्ण नारा दिया गया था, ये दिया गया था करो या मरो। गांधी जी के द्वारा दो नारा दिया गया था। दूसरा जो नारा था वो क्या था, करो या मरो। और फर्स्ट था क्या दोस्तों आपका, हे अंग्रेजों भारत छोड़ो। नेक्स्ट जो है यहाँ पर आपका एक सौ इकसठ के बाद जो है एक सौ बासठ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि किन्हें चिकित्सा जगत का जनक कहा जाता है। चिकित्सा जगत का जो है जनक यानी कि पिता किसको हम लोग कहते हैं। तो एक सौ बासठ का जो सही आंसर होगा वो दोस्तों ए होगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि हिप्पोक्रेटिस को। किसको दोस्तों, हिप्पोक्रेट्स को। हिप्पोक्रेट्स को जो है हम लोग चिकित्सा जगत का जनक यानी कि पिता के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका एक सौ तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है यह ज्वालामुखी पर्वत का एक उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत जो है ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है। तो एक सौ तिरसठ का जो है डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा, यानी दोस्तों फुजियामा। फुजियामा जो है वो ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है। नेक्स्ट यहाँ पर एक सौ चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि निम्न तारीख का संबंध मुंबई आतंकी हमलों से है। मुंबई आतंकी हमला से आ, किस तारीख का संबंध है, मतलब किस तारीख को मुंबई में आतंकी हमला हुआ था, ये आपको बताना है। तो एक सौ चौंसठ का जो आपका सी ऑप्शन है सही होगा, यानी कि दोस्तों छब्बीस ग्यारह, छब्बीस ग्यारह दो हज़ार आठ को, दो हज़ार आठ ही था, दो हज़ार आठ को दोस्तों जो है मुंबई पर हमला किया गया था आतंकियों के द्वारा, और उसमें जो प्रमुख आतंकी थे वो कसाब नाम के थे और उसके कुछ साथी ने मिलकर के मुंबई के दो तीन जगहों पे हमला किया और बहुत सारे लोगों को दोस्तों गोली से मार दिया था। तो ये आप समझ सकते हैं मुंबई हमला छब्बीस ग्यारह, आप इतना याद रखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर एक सौ पैंसठ नंबर है, पूछ रहे कि निम्न को राजस्थान का एकमात्र है ना पर्वतीय स्थान कहा जाता है। तो यहाँ पर एक सौ पैंसठ का जो दोस्तों आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, यानी कि माउंट आबू को। किसको दोस्तों, माउंट आबू को। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ जो एक सौ छियासठ नंबर आपका क्वेश्चन है, पूछ रहे कि अर्थशास्त्र में प्रथम है ना अमेरिकी नोबल नोबेल विजेता कौन था। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में आपको हम बताए भी थे पिछले क्लासों में कि जो नोबेल प्राइज है वो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भी मिलता है। तो प्रथम अमेरिकी नोबेल विजेता कौन था? अर्थशास्त्र के क्षेत्र में सबसे पहले अमेरिका के किस व्यक्ति को नोबेल प्राइज मिला था? तो एक सौ छियासठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा ए होगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि सैमुअल्सन को। किसको दोस्तों? सैमुअल्सन को। सैमुअल्सन यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। नोबेल प्राइज जो है अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा जो है उसके नाम पर दिया जाता है। एक सौ सड़सठ, निम्न में से कौन सा ईंधन दूसरों से भिन्न है? ईंधन जो है वो दूसरे जितने भी चार ऑप्शन हैं, चार में से कौन एक अलग कैटेगरी का जो है ईंधन है? तो एक सौ सड़सठ का ए ऑप्शन से होगा डीजल। डीजल दोस्तों इस सभी से क्या है, अल्कोहल हो या फिर लिग्नाइट हो या फिर आपका जो है गैसोलीन हो, इस सभी से दोस्तों क्या है, अलग है, अलग प्रकार का है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो एक सौ अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है कि इस देश में साठ प्रतिशत भूभाग को है ना आल्प्स आच्छादित करता है।
कौन ऐसा देश है जिसका 60% जो जमीन है वो आल्प से ढका हुआ है? तो एक सौ अड़सठ का जो सही आंसर होगा डी होगा, यानी कि स्विट्जरलैंड। कौन सा दोस्तों? स्विट्जरलैंड यहाँ पर आप याद रखेंगे। और स्विस बैंक का नाम सुनते होंगे आप लोग, याद रखिएगा कि स्विस बैंक जो है वो स्विट्जरलैंड में ही है। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय भी दोस्तों स्विट्जरलैंड में ही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, एक सौ उनहत्तर का जो कोई क्वेश्चन है, पूछ रहे कि है ना हरिकेन के नाम पूछा जा रहा है आपको कि हरिकेन के नाम किस अक्षर से शुरू नहीं होते हैं। हरिकेन के नाम जो है वो किस अक्षर से शुरू नहीं होते? तो एक सौ उनहत्तर का जो सही आंसर होगा दोस्तों डी होगा, यानी कि टी से। किसे दोस्तों? टी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट 170 नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछेगा कि यह एक प्रबंधन गुरु हैं, कौन निम्नलिखित में से कौन जो है प्रबंधन गुरु हैं? तो 170 का ए ऑप्शन आपका सही होगा, ड्रकर। ड्रकर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। 171 नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि है ना समता स्थल किसका स्मारक है? समता स्थल जो है किसका स्मारक है? तो 171 का जो डी ऑप्शन है सही होगा, यानी कि जगजीवन राम का। किसका दोस्तों? जगजीवन राम का बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट जो यहाँ पर आपका एक सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं गुजरात की राजधानी कहाँ है? गुजरात की राजधानी कहाँ है? बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। एक सौ बहत्तर जो क्वेश्चन है उसका आंसर होगा गांधीनगर, क्योंकि गुजरात का जो दोस्तों आपको बता दें कि राजधानी है वो गांधीनगर है। और आपको ये पता होगा ही कि गांधी जी का जन्म भी गुजरात में ही पोरबंदर नाम के स्थान पर हुआ था। नेक्स्ट एक सौ तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला शहर है। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व जो है किस शहर का है? तो काफ़ी यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ढाका। याद रखिएगा कि बंगाल ये बांग्लादेश का शहर है, याद रखिएगा बांग्लादेश का ये शहर है ढाका, बांग्लादेश का राजधानी भी है, बांग्लादेश का राजधानी ढाका है। और ये सबसे दोस्तों जनसंख्या घनत्व जो है वो ढाका में है, इतना आप याद रखने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट यहाँ एक सौ चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि भारत का प्रथम चंद्रमा के लिए छोड़ा गया अंतरिक्ष यान कौन सा है? भारत के द्वारा दोस्तों चंद्रमा पर जो है सबसे पहले कौन सा अंतरिक्ष यान भेजा गया था? एक सौ चौहत्तर का बी ऑप्शन से होगा चंद्रयान। कौन दोस्तों? चंद्रयान बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट यहाँ पर आपका 175 नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि राज रवि वर्मा एक प्रसिद्ध डॉट डॉट थे, मतलब राज रवि वर्मा जो है वो एक क्या थे? तो आपको बता दें कि बी ऑप्शन से होगा चित्रकार थे। आप याद रखेंगे कि राज रवि वर्मा जो है एक चित्रकार थे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा।
और अगर अभी तक आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर के डाउनलोड कर लीजिए। वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।